आपदाम पहरतारम दातारम सर्वसंपदाम लोकाभी रामं श्री रामं भूयो भूयो नमाम्यहम अज अन्तक्रण अत्यंत उल्लास से समाधान से और कृतद्नेता से भरा हुआ है हमारा संपुर्ण राष्ट्र और पुरा विश्व भी आज भग्मान श्री नाम की प्रतिष्ठा से आलोकित होने का पर्व आरंभ हो चुका है यह केवल एक मंदिर में एक मूर्ति की प्रतिष्ठा नहीं है यह इस देश की अस्मिता इस देश का स्वाभिमान और इस देश का आत्लोई श्वास इसकी प्रतिष्ठा पांच सो वर्षों की प्रतिष्ठा के पश्चात यह संभव हो सका इसके जो अनेक कारण है उनके उपर तो आलोक हमारे सारे समारनी अभ्ध्यागट डालेंगे ही मैं केवल एक काम के लिए यहां पर खड़ा हूँ छुटा सा काम कारण तो अनेक होते हैं लेकिन अनेक कारण मिलते मिलते आखिर वे एक विशिष्ट स्थर तक पहुंच जाते हैं और उस तरपर कोई महापुरुष्ण लोगों को उपलब्द होता है और उस विभूती के कारण युग परिवर्तित हो जाता है इस प्रकार का परिवर्तन लाने के लिए अपने जीवन को साधना पड़ता है और इस प्रकार जीवन साधने वाले हमारे इस देश की परंपरा के अनेक महान दृत्नों में आज हम लोगों को समय की आवश्टक्ता युग की आवश्टक्ता सनातन के अंतक्रण की आवश्टक्ता के रूप में हमारे सम्मारणिय प्रधान मंत्री जी प्राप्त हुए है यह केवल इस देश का नहीं यह संपूर्ड विश्व का सवभाग्य है कि आज एक ऐसा राजदर्शी हम लोगों को उप्राप्त हुआ आपके मंगल हातों से आज प्रतिष्ठा होने की बात थी वो सभाविक भी था वो होना ही था मित्रों लेकिन मुझे इस बात का आश्चर ही हुआ है जब मुझे लग लग वीज दिन पूर्व समाचार मिले कि मानने यह प्रतिष्ठा के लिए स्वयम अपने लिए क्या-क्या अनुष्ठान करके सिद्ध करना चाहिए स्वयम को उसकी नियमावली आप लिख करके भेजे जस प्रकार का हमारे देश का अराज नेतिक माहौल है कोई भी आकर के किसी भी समय कुछ भी करम करके चला जाता है पूदगाटन हो चाहे पौधार अपन हो चाहे कुछ भी हो लेकिन उसके लिए मैं अपने को सिद्ध करूं इस प्रकार की भावना कहां होती है यदि किसी ने पूछा तो मैं कहूंगा कि यहां होती है भग्मान शीराम की प्रतिष्ठा करनी है भारते जीवनादर्शों के सरवोच्च आदर्श भग्मान शीराम है और इन समस्त जीवनादर्शों की प्रतिष्ठा करने के समानी यहां की प्रतिष्ठा रही है इसलिए एक महान विभूती को ऐसे लगा कि मैं अपने को भी साधूँ मैं कर्मना मनसा वाचा कर्म से मन से और वाणी से अपने को उसके लिए शुद्ध बनाऊं सिद्ध बनाऊं और उसका मारगत तपही है भगवत गीता ने कहा यद्न दान तपक कर्म न त्याज्यम कारे में वतन तपह से ही विशेज परिशुद्धी होती है आज मुझे आपको बतलाने समय अंतक्रन गदगद होने की अनुभूती हो रही है मैंने तो कहा था हम लोगों ने महापुरुशों से परामर्श करके लिखा था आपको केवल तीन दिन का उपवास करना है आपने ज्यारह दिन का संपुरुशन किया हमने ज्यारह दिन एक मुक्त रहने के लिए कहा था उनुने अन्द का ही प्याग कर दिया महाभारत में कहा गया है अनशन ये सबसे बड़ा तप है अनशन और उसको उनके जीवन में साकार होते हुए मैंने केवल देखा नहीं मैं थोड़ा तारकिक हूँ आपकी परमपूजिनिया माताजी से मिल करके मैंने उसको रीकनफर्म भी किया था कि आपका ये अभ्यास 40 परशों का है ऐसा तपस्वी कोई राट्रिय नेता प्राप्त होना ये सामाने बात नहीं है वे इन दिनों में हमने कहा था कि आपको विदेश प्रवास नहीं करना चाहिए क्योंकि सांस्तरगी के दोश भी आते हैं वीदेश प्रवास टाल दिया सांस्तरगी देशों के इस दोशों की संभावना के कारण लेकिन दिविदेशों का प्रवास ऐसा किया नासिक से आरंब किया गुरु आयूर गए श्री रंगम गए रामेश्वरम गए इन सारे स्थानों पर जाकर के वहां के परमानों को लेकर के और पूरी भारत माता के हर कोणों में जाकर के मानों वे निमंदरन दे रहे तेकि आईये दिव्य आत्माओं ऐध्या पदारिये और हमारे रास्ट को महान बनाने के लिए आशिरवाद दीजिए हमने केवल कह था तीन दिनों तक आपको भूमी शयन करना चाहिए ग्यारह दिनों से आप भूमी शयन कर रहे हैं इस कड़कडाती ठंड में इस पकार का शयन करना मित्रो ब्रह्मा जी ने सुट्टी को निर्मान किया उस समय उन्होंने एक शब्द को सुना था भारत की संस्कृती का सबसे मूल शब्द है तप तप इती हमारे पूज गुरुदेव के गुरुदेव परम गुरुद कहा करते थे कांची के परमाचार जी महराज तपस्चर मैं जब भी उसे मिलता था तपस्चर आज सबकी कमी हो गई है और उस तप को हमने साकार आप में देखा मुझे इस परमपरा को देखते हुए केबल एक राजा याद आता है जिसमें ये सब कुछ था और उस राजा का नाम चत्रपती शिवाजी महराज मित्रों लोगों को पता नहीं है शायद मलिक आरजन के दर्शन के लिए श्रीश इलम के उपर गए तीन दिन का उपवास किया तीन दिन शिवो मंदिर में रहे और महराज ने कहा कि मुझे राज्य नहीं करना है मुझे सन्यास लेना है मैं शिवजी की आराजना के लिए जन्मा हूँ मुझे सन्यास लेना है मुझे वापिस मत ले जाईए इतिहास का वो बड़ा बिलक्षन प्रसंगा है उस पसंग में उनके सारे जेट कमंत्रियों ने उनको समझाया और लौटा करके लाया कि यह भी आपका कार यह भगवत सेवा ही है आज हम लोगों को उसी प्रकार के एक महापुरुश ऐसे प्राप्त हुए है जिसको भगवती जगदम्मा ने सयम हिमाले से लौटा करके बेर दिया कि जाओ भारत माता की सेवा करो तुम्हे भारत माता की सेवा करनी है मैं अपने को कभी सद्धा रखने के बारे में भावक नहीं पाता हूँ लेकिन कुछ स्थान ऐसे होते हैं जहां पर आदर के साथ अपना मस्तक अपने आप जुग जाता है ऐसा एक स्थान हम लोगों को उच्च पदस्ति स्राजर्शी ने जब दिखाया तो मुझे चत्रपती शिवाजी महाराज के गुरु समर्थ रामदा स्वामी महाराज की याद आ गई उन्हें शिवाजी का वड़न किया निश्चयाचा महामेरू निश्चयाचा महामेरू बहुत जनासी आधारू अकंडस तिपिता निरधारू श्रीमंत योगी हम लोगों को आज एक श्रीमंत योगी प्राप्त हुआ आज मैं यहाँ पर केवल इसलिए खड़ा हूँ कि इतने तपस्या के पश्चाथ इन सारे महात्माओं की अनुमती लेकर के और उनके आशिरवाद लेकर के उनका यह तप पूर्ण करने के लिए उसकी सांगता के लिए उनको चरणामृत दिया जा रहा है आप सब की सहमती हो तो आप सब लोग ओंकार का घोश करके मुझे सहमती दे अपना उसक्वास पूर्ण कर रहे हैं माननी प्रधान मंत्री जी ग्यारा दिवसी उसक्वास को वो पूर्ण कर रहे हैं